सब्सक्राब अबर चैनल एंड हिट टो बेल आइकन तो गेट लेटेस्ट अपडेट आफ यूर वर्ड स्टार प्लस के लॉंगिस्ट रॉनिंग शो यानि कि ये इचता क्या कहलाता है से जुड़ी लेटिस्ट अबेट के साथ एक बार फिर से हाज़र है हम आपके पास लेकिन इससे पहले बताएं आपको ये क्या कुछ हो आपी थे वेपिसोट में जहां पर एक तरफ देखनी को म मनीश के कहने पर ही किया है नायरा ने नायरा ने ही हेलप ली है मिहीर की मिहीर ने गहने चुराएं नहीं है बलकि चोरी की कहने बापस लेकर आया है और ये सारा का सारा काम ड्राइवर ने किया है जो कि वेल लेकर फरार हो गया था तो वहीं पर आप देखने वाले है कि कार तो घर चोड़ कर चले जाएगी, क्योंकि उसे किसी काम से बाहर जाना होगा, इसलिए क्रिश के देख रेक कार्थिक और नायरा दोनों मिलकर करेंगे, और ये सब कुछ देखकर दादी बहुत जादा खुश हो जाएगी, दादी को लगने लगेगा, कि अगर कार्थिक नायर इसके अंदर, और ये सब कुछ हुआ है, मिहीर के कहने पर मिहीर चुपके चुपके नायरा से मिलते हैं, अब ना जाने, वो लोग क्या बाते करते हैं और क्या नहीं, जिस बातों को समकर कार्थिक का दिमाग खराब हो जाता है, वो बहुत जादा गुश से ने आ जाता है, कार्तिक पॉस्टमेंगे पिटाई करने के लिए जा रहा ही होता है कि तब ही वहाँ पर एक लड़की आती है और कार्तिक को रोक लेती है तो आपको बताएं कि ये लड़की और कोई नहीं बलकि मीहिर की गल्फेंट में ताली है जो कि जल्द ही शो के अंदर एंट्री लेने वाली है और एंट्री लेनी के साथ ही साथ ये कार्तिक नैरा के जिन्दिकी में आग लगाने का काम करेगी कार्ति को भढ़ताने वाली है मीहिर और नायरा के रिष्टे के खिलाब कि इन दोनों के रिष्टे में कुछ तो चल रहा है कहीं ऐसा तो नहीं है कि मीहिर नायरा से प्यार करने लगा है ये सब कुछ कहेगी कार्तिक से जिसके बाद कार्तिक का गुस्सा और जादा बढ़ने वाला है और साथ ही उसका शक भी बहुत जादा बढ़ जाएगा अब आगे देखना बहुत ही ज़्यादा दिल्चस्बूने वाला है कि कि सरसे कार्थी के मन से नायराई फुरा शक निकालती है और दोनों के रिष्टे ही नई शुरुवात होती है वेल क्या कुछ होगा आदे वाले एपिसोद में इस बात की जनकारी लेकर लोटेंगे आपके पास लेकिन तब तक के लिए बले रहे हमारे साथ हो साथ ही सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल 24x7 Online News News के रिपोर्ट स्ब्सक्राइब रहे हैं।